यार तुम लोगों को समझ में नहीं आता है और ना कभी समझ सकते हो। जब बोल दिया था कि मुंबई आके दिखाओ तो देख लेंगे, तो देख लेंगे। ऐसा ही कहा था ना Sanjay Raut जी ने कि भाई kangana ranaut को बोले थे मुंबई आके दिखाओ, हिम्मत है तो देख लूंगा, तो उन्होंने बोल तो दिया था और फिर देख भी लिया था जब वो आई। तो आप ही लोग गलत ले गए। Sanjay Raut जी ने तो यही कहा था कि आप मुंबई आके दिखाओ हम देख लेंगे, वो देखते रह गए। अब क्या हुआ भाई, हाई कोर्ट में मामला चला गया था क्योंकि उनकी बिल्डिंग तोड़ दी। आपको ध्यान होगा kangana ranaut आने वाली थी, आनन फानन में कंगना की बिल्डिंग तोड़वा दी और उसके बाद आज उसके ऊपर हाई कोर्ट ने निर्णय दिया। हाई कोर्ट ने जब बैठी तो Sanjay Raut जी, Sanjay Raut जी जो ये बोल रहे थे कुछ दिनों पहले, हरामखोर हरामखोर हरामखोर, किसको बोल रहे थे? kangana ranaut को। कोर्ट के अंदर जाते ही इनकी जबान बदल गई, नहीं हरामखोर का मतलब तो ये होता है वो होता है। तो Sanjay Raut जी वही मैं आपको बताऊं, एक तरफ ये अपने आप को बताते हैं हम तो शेर हैं, महाराष्ट्र के शेर हैं, यही कोर्ट के अंदर जाके नहीं बोल पाते। जो बाहर रह के इतनी ऊंची ऊंची बातें कर रहे थे, हरामखोर, देख लूंगा, कर लूंगा, टाइम टाइम फेस हो गई। कोर्ट के अंदर पहुंचते ही यही निकला मुंह से, बस यही तो कहा था देख लूंगा, यही निकला मुंह से। हरामखोर का मतलब ये नहीं वो होता है, ये नहीं वो होता है। और कोर्ट ने जब कहा हम संतुष्ट नहीं है आपके जवाब से, तो टाई टाई फेस हो गई। ये स्थिति है, आप गलत करो तो बच नहीं सकते। उदाहरण पेश हो गया कि आज तो भैया यहां पे तो हुई। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने भी आज सुना दिया। और ये दोनों फैसले हमारे लिए आए, जनता के लिए आए, आप समझ लो बहुत अच्छे से। हाई कोर्ट ने भी जो आज बात कही वो जनता के हित में कही है, kangana ranaut के हित में नहीं है, जनता के हित में है। कि जब ये बोलती है ना कोर्ट कि ये चीज बहुत गलत है, कि अगर पर्सनल वेंडेटा निकाल रही है यहां पे, और अगर आपके विरोध में कुछ कह दिया तो आप उसकी बिल्डिंग तोड़ दोगे, कल को तो ये उठ के किसी का भी घर तोड़ देंगे। नायक मूवी है ना, यही उदाहरण पेश करती है कि आप अगर किसी के खिलाफ, सरकार के खिलाफ लिख दोगे, बोल दोगे तो घर में घुस के आपके घर को तोड़ दिया जाएगा। हम्म, तो आज ये जीत भारत की जीत है, आपकी जीत है, मेरी जीत है, और Sanjay Raut जी की हार है, जो बहुत अपने आप को शहंशाह, सिंघों का, बाघ, बाघ का, पता नहीं क्या क्या कहते थे ये लोग, आज हारमोनियम ही बजाते रह गए कोर्ट में। <coughs> तो ये तो गई हाई कोर्ट। अब सुप्रीम कोर्ट ने भी arnab goswami को उठा के इन्होंने जेल में डाल दिया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने आज क्लियर कर दिया बहुत अच्छे से कि ये जो दो साल पुराना केस है ये नहीं दर्शाता कि arnab goswami के कारण सुसाइड हुआ है, ठीक है। और इसके बाद यह भी क्लियर हो गया कि भाई एक व्यक्ति जो उसके राइट्स हैं, जो उसकी लिबर्टी है, आप उसको कैसे रोक सकते हो?
आप कैसे रोक सकते हो? तो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से क्लियर खरी खोटी महाराष्ट्र सरकार को सुनने को मिलती है कि किस तरीके से जब ये हथकंडे अपनाते हैं, एक व्यक्ति को जेल में रखते हैं और उन लोगों के मुंह पे भी करारा तमाचा मारा है सुप्रीम कोर्ट ने, जो लोग ये बोलते फिर रहे थे ना दवे साहब कि भाई क्यों सुप्रीम कोर्ट बैठ रही है arnab goswami के लिए, आज इनके ऊपर भी करारा तमाचा है। ये उन सब कामरा से लेके भास्कर तक सब लोगों के मुंह पे करारा तमाचा पड़ा है जो बोल रहे थे भाई क्यों खुलती है। ये लोग भूल जाते हैं, ये वही राठी से लेके खांसी तक सब लोगों के मुंह पे करारा तमाचा है कि आखिर क्यों बैठी सुप्रीम कोर्ट कि एक व्यक्ति आम नागरिक, arnab goswami की बात नहीं हो रही है यहां पे, जब कोर्ट हाई कोर्ट के को यह कहता है कि एक व्यक्ति का अगर अधिकार जो है जिसको बेल मिलनी चाहिए, अगर उससे उसे रोका जा रहा है तो ये कैसे सही हो सकता है, ये कैसा इंसाफ हो सकता है? सिंपल सी चीज है, कोई इसमें कठिन ऐसी नहीं है, है ना। यहां पे आप देख सकते हो वही pratap sarnaik जो प्रिविलेज मोशन लेके आते हैं, किसके खिलाफ? arnab goswami के खिलाफ। सब एक ही जगह पे गलती हुई है कि आपने क्या किया, सच का साथ दिया, आपने साधुओं की जो हत्या हुई उसके विरोध में बोल दिया, आपने बॉलीवुड में जो ड्रग्स चल रहा है, गंदगी चल रही है, उसका पर्दाफाश कर दिया, तो क्या हो गया, इनको दिक्कत हो गई। आपने सुशांत के लिए आवाज उठा दी, आपने बोल दिया सुशांत का मर्डर हुआ है, दिशा सलियान को इंसाफ मिलना चाहिए, तो इनको दिक्कत हो गई, सरकार के पैरों तले धरती खिसकने लग गई। और ये पर्सनल वेंडेटा पे उतर है कि कैसे kangana ranaut, कैसे arnab goswami आवाज उठा सकते हैं सरकार के खिलाफ। लेकिन आज क्या हुआ, कोर्ट ने बता दिया बहुत अच्छे से कि देखो जो है कोर्ट ही है, ये जितने भी है ना वर्दी में, सफेद कुर्ते में गुंडागर्दी चलाते हैं, ये समझ जाएं कि भाई कोर्ट के आगे भी ये टाई टाई फिस है। ये जितना बाहर बैठ के ट्विटर पे बखान कर ले, जितना अहंकार दिखा ले, लेकिन कोर्ट में जाने के बाद ये अपना एक्सक्यूज ही देते रहेंगे, नहीं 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 आ, इसका मतलब तो नॉटी होता है, इसका मतलब वो होता है। लेकिन कोर्ट ने बोल दिया हम संतुष्ट नहीं है जी। <laughs> तो दोस्तों ये जीत है एक आम पब्लिक की, आपकी। आपको ये समझना पड़ेगा कि आपको दबने डरने की आवश्यकता नहीं है ऐसे कुर्ते वालों से, जो आज देखो कुर्ते वाले भी दो होते हैं, एक सात्विक और एक राजसिक। राजसिक ये है जो आप देख रहे हो, तो भाई ऐसे लोगों से बचो, ऐसे कुर्ते वालों से बचो जो सात्विक हैं, जो साधु हैं, उनका शरण लो। सिंपल सी है, ज्यादा कोई मेहनत नहीं है इसमें समझने वाली। अगर आप उनको सुनोगे, उनकी शरण में जाओगे तो अच्छे रहोगे, है। लेकिन आज का जो निर्णय था वो जीत थी अर्नब की, कंगना की नहीं, पूरे भारत की, जो दिल से जुड़ाव महसूस कर रहे थे कि भाई ये जो लड़ाई है ये एक आम आदमी की लड़ाई, और आज उनकी ये जीत है। और महाराष्ट्र सरकार को थोड़ा सा झटका लगा है। बाकी फिर ये मुसीबत रही किसके लिए? Sanjay Raut जी के लिए, जो इतना ऊंचा ऊंचा बोल तो गए बट संभाल नहीं पाए खुद ही अपने उसमें। तो बस यही है दोस्तों, यही समझ में आता है इससे कि जो सच के साथ चल रहा है, जो सत्य के साथ खड़ा है, उसी की आगे जाके जीत होनी है। सिंपल है, इंसाफ भी उसे ही मिलता है जो सही कदम पे चलता है। ये आप मान के चलो, जितने ये गलत कदम पे चल रहे हैं ना, ये आगे जाके सुखी नहीं रहेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। अगर आप इस चैनल को आगे ग्रो करने में मदद करना चाहते हैं, क्योंकि आपके सपोर्ट की बेहद आवश्यकता है, तो आप नीचे जो यूपीआई लिंक आ रहा है इस पे यूपीआई कर सकते हैं। मेरे से फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पे भी जुड़ सकते हैं। ओ एस के डी मेरा यूज़र नेम है। जय हिंद।